तो आज के दस डेली उस इंग्लिश वर्ड इस वीडियो में हम आप लोगों को ट्रांसलेट करना है वाद का मारा सबसे पहला सवाल है पंखा तेज चल रहा है अगर आप लोगों को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफ़क से बताए तो आपको पास आप से पास सेके समय है तो इसका जवाब है जब फैन इस रणी फास्ट अब मरद दो है कहीं नजर ना लग जाए तो आपको पास आप से पास सेके जवाब देने के लिए कमेंट फटाफट से जवाब बताएं तो इसका जवाब है तुछ वोड शेंटेंस है कि एक हद्टे में कितने दिन हो करें आपके पास पास सेकेंट का समय है तो आपके तीसरे सेंटेंस का जवाब है कि विक पार डन आज आपका चौथा सवाल है क्या आप थोड़ा धीरे बोलेंगे क्या है चौथा क्या आप थोड़ा धीरे बोलेंगे आपके पास पास सेकेंट का समय है अगर आपको इसका जवाब आता हो तो हमें कमेंड करके बताएं आपके चौछी सवाल का जवाब है वुड यू प्लीज इस्पीक स्लोली आपका आप आप तक उसे भूल नहीं पाए तो आप तो पास पास सेकंड का समय है उत्तर देने के लिए अगर आपको इसांसर पता है तो कमेंड बॉक्स म आपको पास सवाल है कहां रुकेंगे जो साधी में कुछ दिन पहले आएंगे तो आपको पास सेकंड का समय है जवाब देने के लिए कमेंट में फटा फटा से जवाब बतां है तो इसका जवाब है वो कम यह लाए बेन डवादिंस या फिर गेंस बीशत पोस्टेंट पर कऊंगे वह मेर लिए क्या आपको देर हो रही है तो आपके पास पास लेट पास समुष्ट देने के लिए अगर आपको इसका अंसर पता है तो कमेंट बोक्स में जरूर बताएं तो इसका अंसर है आर्यू गेटिंग लेट अब हमारा कुंश्चन बननों हो है और रहने देयार आज तब यह थोड़ा दाउन है तो आपको पास फिर पांच सेकंड का समय उतर देने के लिए तो इसका उतर है तो इसका उतर है तो आपको पास फिर पांच सेकंड का समय उतर देने के लिए इसका उतर है कपिल येस आयम एनी प्रॉब्लम तो यह थे आज का हमारे दस डेली उसे इंग्लिस वर्ड तो आई हो कि आप लोग ने खुद को रेंग किया होगा और कमेंट में बताया होगा कि आप लोग को किसमें कोश्चन के एंसर पता है तो आप मिलेंगा आप से नेक् आप यह झाल